Welcome to ECO EXAM. ECO EXAM में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो के टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे हिस्ट्री से 50 सवालों को जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में लगातार पूछे गए हैं। तो आप इस वीडियो की उसको ध्यान से दीजिएगा और इस तरह से आपका एक छोटा सेल्फ टेस्ट हो जाएगा जो कि बहुत जरूरी होता है सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए। एक और जरूरी बात, मैं रोज आपके लिए सब्जेक्ट वाइज क्विज लेकर के आता हूँ और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर बताने के लिए मैं आपको पाँच सेकेंड का समय देता हूँ जो कि आपकी स्पीड को बनाए रखता है। और ऐसे ही रोजाना वीडियो पाने के लिए आप हमारे ECO EXAM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। यकीन मानिए, मैं आप लोग को विश्वास दिलाता हूँ, यदि रोजाना आप इन 50 सवालों में से 30 से 40 का सही सही जवाब देते हैं तो सफलता एक दिन आपकी चरण चूमेगी। तो चलिए क्विज को स्टार्ट करते हैं। गुप्त काल में सोने की मुद्रा को क्या कहा जाता था? गुप्त काल में सोने की मुद्रा को दिनार कहा जाता था। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी दिनार सही हो जाएगा। सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? सती प्रथा का पहला उल्लेख एरण अभिलेख से मिलता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी एरण अभिलेख सही हो जाएगा। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया था? चोल राजाओं ने शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी शैव धर्म सही हो जाएगा। नाट्य शास्त्र शास्त्र की रचना किसने की थी? नाट्य शास्त्र शास्त्र की रचना भरत मुनि ने की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी भरत मुनि सही हो जाएंगे। मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ था? मंदिर कला का निर्माण सर्वप्रथम गुप्त काल में हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए गुप्त काल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन बीजगणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से जाना जाता है? निम्नलिखित में से भास्कर बीजगणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से माना जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी भास्कर सही हो जाएंगे। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी लखनऊ सही हो जाएगा। निम्न में किस काल में स्त्रियों की पुरुषों के बराबरी की थी?
निम्न में से गुप्त काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए गुप्त काल सही हो जाएगा। गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है, कहाँ पर स्थित है? गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है वह दतिया में स्थित है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दतिया से हो जाएगा। निम्नलिखित में से वह अंतिम बौद्ध राजा कौन था जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था? निम्नलिखित में से वह अंतिम बौद्ध राजा हर्षवर्धन था जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हर्षवर्धन से हो जाएंगे। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवाकृति प्रायः कैसी है? चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में से देवाकृति प्रायः चतुर्भुज है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी चतुर्भुज सही हो जाएगा। पल्लव की एकाश्मी रथ मिलने का स्थान कौन सा है? पल्लवों के एकाश्मी रथ मिलने का स्थान महाबलीपुरम है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी महाबलीपुरम सही हो जाएगा। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी वह कौन है? गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी वह चंद्रगुप्त है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी चंद्रगुप्त सही हो जाएगा। पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना किसने की थी? पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना कारिकल ने की थी, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए कारिकाल सही हो जाएगा। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने किया था? विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण चालुक्य ने किया था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए चालुक्य सही हो जाएगा। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह कौन सा विश्वविद्यालय था? उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था वह नालंदा विश्वविद्यालय था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी नालंदा से हो जाएगा। एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है?
एरण अभिलेख का संबंध भानुगुप्त शासक से है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी भानुगुप्त सही हो जाएगा। हर्ष की आत्मकथा किसने लिखी थी? हर्ष की आत्मकथा बाणभट्ट ने लिखी थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बाणभट्ट सही हो जाएगा। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित किस एक पत्तन से संचालित होता था? गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार ताम्रलिपि पत्तन से संचालित होता था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी ताम्रलिपि सही हो जाएगा। एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? एरण अभिलेख का संबंध भानुगुप्त शासक से। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी भानुगुप्त सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला अरब था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी अरब सही हो जाएगा। फायान कहाँ के निवासी थे? फायान चीन के निवासी थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी चीन सही हो जाएगा। नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? नगरों का क्रमिक पतन गुप्त काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी गुप्त काल सही हो जाएगा। हवा महल कहाँ पर अवस्थित है? हवा महल जयपुर में अवस्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जयपुर सही हो जाएगा। कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले कौन थे? कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले मौखरी थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी मौखरी सही हो जाएगा। आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज कौन है? आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज क्रो मैग्नन मनुष्य है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी क्रो मैग्नन मनुष्य सही हो जाएगा। गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था?
गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से आर्यभट्ट एक ऐसा व्यक्ति था जो महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आर्यभट्ट सही हो जाएंगे। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कब था? भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग गुप्त काल को कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी गुप्त काल सही हो जाएगा। प्राचीनतम तमिल देवता मुरुगन किस वैदिक देवता के सदृश थे? प्राचीनतम तमिल देवता मुरुगन कार्तिकेय वैदिक देवता के सदस्य थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी कार्तिकेय सही हो जाएंगे। हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा था? हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कन्नौज था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी कन्नौज सही हो जाएगा। पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रकूट सही हो जाएंगे। संगम निम्न में से किससे संबंधित है? संगम निम्न में से विद्वानों से संबंधित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी विद्वान सही हो जाएंगे। अंकोर वाट कहाँ पर स्थित है? अंकोर वाट कंबोडिया में स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी कंबोडिया से हो जाएगा। आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप क्या है? आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप ब्राह्मी है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी ब्राह्मी सही हो जाएगा। टीपू सुल्तान की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? टीपू सुल्तान की मृत्यु श्रीरंगपट्टनम में हुई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी श्रीरंगपट्टनम सही हो जाएगा। कौन सा राजवंश हुंडों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ था? गुप्त राजवंश हुंडों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी गुप्त वंश सही हो जाएगा। हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था?
हर्षवर्धन के समय में वेनसांग चीनी यात्री भारत आया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी वेनसांग सही हो जाएगा। किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों की सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? गुप्त वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए गुप्त वंश सही हो जाएगा। सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित कर दिया था। बक्सर का युद्ध सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित कर दिया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बक्सर का युद्ध सही हो जाएगा। समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन उसके किस अभिलेख में उपलब्ध है? समुद्रगुप्त की सैनिकों के उपलब्धियों का वर्णन उसके प्रयाग के अभिलेख में उपलब्ध है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी प्रयाग सही हो जाएगा। होयसल की राजधानी का नाम क्या है? होयसलों की राजधानी का नाम द्वार समुद्र है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी द्वार समुद्र सही हो जाएगा। बंगाल का कौन सा शासक हर्ष का समकालीन था? बंगाल का शशांक शासक हर्ष का समकालीन था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी ए शशांक सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? निम्नलिखित में से वीणा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वीणा सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? निम्नलिखित में से चोल शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए चोल सही हो जाएगा। हितोपदेश के लेखक कौन है? हितोपदेश के लेखक नारायण पंडित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी नारायण पंडित सही हो जाएंगे। राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक कौन था? राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक दंती दुर्ग था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दंती दुर्ग सही हो जाएगा। पूरा पाषाण काल में आदि मानव के मनोरंजन के साधन थे।
पूरा पाषाण काल में आदि मानव के मनोरंजन के साधन शिकार थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए शिकार सही हो जाएगा। विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी चित्तौड़गढ़ सही हो जाएगा। नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था? नालंदा विश्वविद्यालय बौद्ध धर्म दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बौद्ध धर्म दर्शन सही हो जाएगा। गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के क्या कहलाते थे? गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के रूपक कहलाते थे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए रूपक सही हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का video quiz. Please comment box में जरूर बताइएगा आपको ये क्यूज कैसा लगा और आपने 50 सवालों में से सही जवाब कितने का दिया। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बराबर में एक बेल आइकन भी दिखेगा उसे भी प्रेस कर लीजिए, जिससे डेली क्यूज आपको मिलती रहे। Eco exam always with you. Thank you for watching me.